नमस्कार शभी को जैसा कि हमने पिछले वीडियो में study किया था कि अलग-अलग जो हमारे जन्नल एट्मोस्पेर सर्कुलेशन में दो डिफरेंट टाइप के जो cells के बारे में हमने डिसकस किया था headless cell है polar cell है तो आज हम बात करेंगे classification of wind यानि कि जो हवा है वो कितने परकार की होती है तो इस वीडियो का पूरा देखिए तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि winds को हम जो है classify करते हैं तो तीन तरह की wind होती है जिसमें एक तो होती है हमार प्लेनेटरी wind यानि कि जो permanent wind होती है दूसरी हमारी periodic या seasonal wind होती है जो season के coding चलती है और third हमारी होती है local wind तो यहां हम देख सकते हैं कि there are three kind of winds first is permanent wind जो कि पूरे साल में जो चलती रहती है जिसको हम primary winds भी बोलते है prevailing winds भी बोल सकते है और planetary wind system तो इसके different different names है लेकिन यह एक ही परकार की wind है जो permanent चलती है पूरे शाल इसके अंदर यह दिम बात करें तो तीन परकार की आती है एक हमारी आती है trade wind वेपारिक पाउने जिसको हम बोलते हैं फिर दूसरी हमारी यह वेस्टर लीज यानिके पच्वा पाउने और तीसरी हमारी इस्टर लीज यानिके प्योडिक विंड यह वाली प्योडिक विंड्स के अंदर जो है दो प्रकार सी हम इसमें डिसक्स कर सकते हैं पहला हमारे सीजनल विंड का सबसे बेस्ट एक्जामपल है वह मॉन्सून इंडिया के अंदर चलती है दूरिंग समर तो यह सीजन के कोडिंग अपनी डारेक्श इसमें परकार से मौंटें एंड वेली ब्रीज है यह प्रियोडिक विंड का ही टाइप है और थर्ड हमारी जो विंड है जिसको मोलते हैं लोकल विंड यानि के स्थानिया पाउने यह किसी स्थान विशेष के उपर वहां की लोकल एट्मोस्फेरी कंडिशन के अकोर्डिं इसमोल एरिया विंड लाइक लू मिस्टल फॉन और यह कुछ से नाम है लोकल विंड के जिसे लू अपने इंडिया के अंदर चलती है मिस्टल है और इसी प्रकार से फॉन है बोरा है चिनुक है बहुत सारी लोकल विंड है जिसको हम डिसकस करेंगे तो यहां आपको बता क्यूंस के पर्मानेट हैं प्रियोडिक कॉन से होती है प्लेनेटरिविंड के दिए बात करें तो इसके अंदर यह दर मैं आपको बता दू प्लेनेटरि विंड होती ए जो पर्मानेट होती है यानि कि एक बहुत बड़े भाग को कवर करती है यह महादीपों के उपर, महासागरों के उपर पूरे साल एक ही दिशा से चलती है और यानि कि हाई चो प्रेशर बेल्ट है हमारी जो सब ट्रोपिकल हाई प्रेशर बेल्ट है 30 degree उतरी और दक्षनी अक्सांस के बीश में वहां से पूरे साल में ये equatorial low pressure belt के तरफ चलती है तो वहां पर पिर एक circulation बन जाता है जिसको हमने पिछले वीडियो में डिसकस किया था headless L के रूप में तो आज हम बात करेंगे जो trade wind है वो कौन सी wind होती है उनकी चाचा characteristics होती है कहां कहां पर वो फ्लो करती है जिसकी जिसकी बात करें तो trade winds are those winds which blowing from the subtropical high pressure belt अब subtropical high pressure belt का मैंने आपको बताया तब इसले वीडियो में कि area two are the equatorial low equatorial low equatorial low कौन सा होता है भूमद्य रेखे चेतर भूमद्य रेखे चेतर की तरफ यह जो उपोशन कटी बंद्य उच्छ जो हमारे चेतर होता है वहां से चलती है यह भूमद्य रेखा की तरफ they flow as the north east trade इनकी जो direction होती है वो होती है north east for example के लिए मैं यहां globe मना देता हूँ यह देखिए यह हमारा है globe और इसके उपर यह हमारी है भूमद्य रेखा तो यहां से यह यह हमान ले यह हमारा south hemisphere की बात करें तो दियार south east से north west की तरफ चलती है यह देखिए यहां से इस परकार से तो यह यह सब tropical high pressure belt है और इसी परकार से यह सब tropical high pressure belt है यहां से यह जो हमाई है यह equatorial low pressure belt low pressure belt की तरफ यह move करती है पुरे साल जो है इसी direction में यह चलती है तो south east trade wind in the southern hemisphere यह south east से चलती है north east से चलती है इसलिए इनको trade wind बोलते हैं जो एक्चुली में जो ट्रेड है यह वर्ड जो अरबिक जो अरब लोगों ने दिया है एक्चुली में यह ट्रेड नहीं है यह ट्रैक है जिसको हम जिस परकार से एक जो धावक अपने track में दोड़ता है क्योंकि देखिए नेक्स्ट हमारा इसके अंदर the trade winds are descending descending मतलब चाहा है कि यह नीचे उतरती है हाई ट्रोप जो प्रेशर बेल्ट है descending area से वह लोग प्रेशर बेल्ट की तरफ बढ़ती है डिसेडीं इंडें स्टेबल इंडे इरिए ओरीजन जहां पर इंका ओरीजन कहां होता इनका यह देखेए इसमें बढ़ारा कि सब ट्रोपिकल जो राइप रिइसर बैल्ट है वहाँ इनका ओरीजन होता है तो डिसेंडिंग मतलब नीचे उतरती है और ऑफ टेबल होती है वहां से फिर दे भूव and they reach the equator और वो भूमद्य रेखा की तरफ बढ़ती है दे बिकम हुमीड और वार्मर जैसे जैसे भूमद्य रेखा की तरफ बढ़ेगी वो हुमीड हो जाती है वार्मर गरम हो जाते हैं after picking up the moisture on their way और जिस जिस रस्ते से उचलती है तो वहां से वो moisture को उठा लेती है ocean से चलती हुई अब दोनों दिशाओं से जो हवाई आकर वो चाह करती है भूमद्य रेखा के उपर मिलती है जिसको हम बोलते है यह मैंने पहले भी आपको बता हुआ है due to convergence they rise and cause heavy rainfall अब वो वहां पर आएगी तो वो चाह होगी उपर उठेगी उपर उठेगी तो फिर वो उसमें condensation होगा और heavy rainfall वो करती है तो इसलिए जो equator के पास में दोनों दिशाओं से जो हवाई आती है वो मिलकर उसमें उपर उठती है और उपर उठने से conventional current बनती है और वहां पर फिर वो heavy rainfall करती है इसी zone को हम ITCZ बोलते हैं इंट्रेट्रोपिकल convergence zone the eastern part of the trade wind associated with the cool ocean current यानिके इसका जो इस्टन जो पार्ट होता है trade winds का वो cool ocean currents यानिके जो ठंडी जो समुद्रिया जो धाराएं है उनसे वो मिली हुई होती है संबंदित होती है और dry and more stable क्योंकि जब ठंडी होती है तो ड्रायर होती है मतलब सुखी हुई होती है और यह इसमें more stable होती है मतलब स्थाई होती है देन दा western part of the ocean western part के मुकाबले eastern part में जादा यह permanent होती है नेक्स्ट इसमें आती है हमारी westerlies wind क्योंकि जो हमारी जो trade winds है इनको इस डायरेक्स से चलती है इसलिए कई बार इनको इस्टर्लीज भी कहते हैं और equator पर आने पर यह दोनों आपस में मर्ज हो जाती है और ज्यादा तर इनका जो speed की यह दिम बात करें तो 15 to 25 km पर आर के रूप में यह चलती है नेक्स्ट है हमारी westerlies wind यानि कि जिसकों पच्वह पाउनों के नाम से जानते हैं अब यह जो wind चलती है वो कहां चलेगी अब देखिए यहां जो हमारा जो polar area है सब जो polar area है देखिए आपको दुबारा यहां इसको बताता हूं कि सब जो polar area है इसमें यह equator है यहां जैसे कि हमारा equator है equator से भी मैंने जवाब को बताया सब ट्रोपिकल high pressure belt सब ट्रोपिकल high pressure belt से यह चा करेगी सब polar low pressure belt की तरफ move करेगी तो इसलिए यह यहां इस परकार से इनके movement होती है क्योंकि यह जो equator भूमद्य रेखा के उपर जो हवाएं आती है वह नीचे उतरती है सब polar पे तो इसकी कुछ जो हवाएं उदर वापिस आ जाती है एकवेटर के तरफ और कुछ जो है इधर में सब पोलर लो प्रेसेर बैल्ट के तरफ बढ़ जाती है इसलिए इनको मैं वेस्टर लीज के नाम से जानते हें क्योंकि इंकी डारेक्शन नल्स होति है वह वेस्टर साइड शैट से जाने जाती है अब यहां आने सिटा होता है कि under the influence of the Coriolis force Coriolis force क्या है कि एक rotational force है जो हवा की जो direction को deflect करती है इनकी जो डायक्षिन यह देखिए कैसी होगी इसकी direction ऐसे होती अभी है साउथ वेस्ट से नॉर्थ इस्ट ऐसे यहां ऐसे होगे तो यह साउथ हमिस्फेयर के अंदर चली इनकी characteristics की बात करते हैं क्या है दो वेस्ट लीज आज दा wind blow from the subtropical high-pressure belt अब यह high-pressure belt से ही चलती है टू आड़ दा सब-polar low-pressure belt सब-polar low-pressure belt का मतलब उप दूर ही है जो निमन वायुदाब की पेटी है उसकी direction में यह चलती है दे फ्लो दे ब्लो फ्रों दे साउथ-वेस्ट तू दा नॉर्थ-वेस्ट अब यह दे के direction देखे इसकी कैसी है southwest southwest कौन सी होगी यहाँ इस परकार से यह चलेगी ऐसे यह होगी मारी south और west और यह होगी north और east तो southwest to north east in the north hemisphere उत्री गुलार्द के अंदर यह direction इनकी ऐसे रहेगी और दक्षनी गुलार्द के अंदर इनकी direction विल्कुल ऐसे हो जाएगी northwest to south east northwest to south east यह देखिए इसलिए इनकी जो direction है बहुत हमिस्पेर में चेंज हो जाती है due to the rotation of the earth और due to the Coriolis force since they blow from the warmer area to the colder area क्योंकि अब यह जहां से चलती है तो वहाँ पर वो गरम एरिया है warmer area है subtropical high pressure belt है और यह polar की तरफ move करती है move करेगी तो कहां जाएगी है इस direction की तरफ जाएगी तो यह जो direction है वो cold की तरफ है cold की तरफ बढ़ेगी तो चाह होगा they cause considerable rainfall especially on the western margin of the continent अब यह वहाँ western से चल लिए तो जितने भी महादीप है उनके western जो पार्ट है यानिके पस्मी जो एरिया है उनकी तरफ वो चाह करती है rainfall करती है तो यदि हम बात करें इसमें तो यह जो northern hemisphere है यानिके उत्री गोलार्द है उसके मुकाबले में यह जो दक्सनी गोलार्द है यानिके सदरन hemisphere है यहाँ पर इनकी जो velocity है या direction है चलने की वो ज़्यादा stable हम कह सकते हैं as compared to the north hemisphere क्योंकि north hemisphere के अंदर land part जादा है south hemisphere के अंदर water body जादा है इसलिए इनकी जो speed होती है वो ज्यादा south hemisphere के अंदर ज्यादा होती है तो local trader ने इनके काफी अलग-अलग नाम रखे हुए यहाँ पर तो इसमें देखिए the westerlies of the southern hemisphere are stronger यह देखिए southern hemisphere के अंदर आर वो बहुत ही ताकतवर strong हो जाती है and persistent due to the vast expense of the water किसकी वज़े से वहाँ पर जो जल का जो प्रभाव है या क्योंकि वहाँ पर पानी की मातरा जादा है इसलिए वहाँ पर ज्यादा strong हो जाती है while those of the northern hemisphere are irregular northern hemisphere के अंदर यह नियमित यह स्थाई नहीं है because of the uneven relief of the vast land masses योंकि वहाँ पर जो land masses है वो काफी uneven है और uneven land masses यानि के कहीं पर परवत है पठार है मेदान है इसकी वज़े से वहाँ पर जो उसकी जो हवा की जो speed है वो काफी इससे परभावित होती है the westerlies are best developed between 40 to 60 degree यह 65 यह 40 से लेकर 60 degree के बीच में यानि कि south hemisphere के अंदर दक्षनी गुलाद के अंदर 40 से लेकर 60 degree के बीच में यह जो हवाई है वो काफी मतलब यूं कह सकते हैं काफी strong है और काफी तेज गती से चलती है due to the presence of worst expense of the ocean in the southern hemisphere the westerlies are much more stronger and more constant in the direction the westerlies are the best developed between 40 to 65 latitude hence they are known as brave west wind यानि कि इनको brave west wind बहादूर पस्मी हवाउं के नाम से हम इनको जान सकते हैं यहां पर तो अब उनकी जो speed है 40 degree पर 50 degree पर 60 degree पर south hemisphere के अंदर वो अलग-अलग speed की वज़े से क्या है इनको मतलब उनकी जो sound जो create होती है sound यानि कि 40 degree पर चलने पर 60 degree पर 50 उनकी जो sound create होते हैं sound के अदार पर इनके अलग-अलग नाम रखे हैं तो इनको हम कह सकते हैं कि यह देखिए roaring 40 यहां पर इसको रोरिंग 40s, furious 50 and sinking 60s, furious 40s, 50s and 60s, 40, 50, 60 degree पर यह जो हमाई चलते हैं उनका यह नाम दिया गया है और पोल बाउंडरी जोते हैं इनकी वेस्ट लीजिज हाई क्योंकि जैसे जैसे पोल के तरफ जाती है तो इनकी जो बाउंडरी होते हैं वो फ्लक्ट हो जाती है तो यह अलग-अलग टाइप की विंड है जिसमें जो यह वेस्ट लीज विंड है और इसी परकार से अब हम बात करेंगा कि जो हमारी है है पॉलरे एस्टेलीज कौन्ट सी होती है जो की पॉलकी तरफ से जो पॉलकी तरफ से चलती यानिके जो उत्री जो हमारा धुरोवा दक्शनी दुरोवा वहां से वह चलती है सब पॉलर लो प्रेशर बैल्ट की तरफ च्योंकि वहां पर sixty पर पूरे साल में कम receive हो पाता है, इसकी वज़े से हवा की जो density है, जो dense हो जाती है, वहां से फिर वो high pressure create हो जाता है, high से फिर वो low pressure की तरफ बढ़ती है, सब polar low pressure belt की तरफ बढ़ती है, तो इनकी जो direction होती है, वो इस direction से वो move करती है, इसलिए इनको polar easterlies के नाम से जाना जाता है the polar easterlies are dry, यह जा होती है, सुस्क हवाई होती है, ठीक है, इसी परकार से यहां पर इदियम बात करें की, they are dry, और इसके साथ साथ cold, ठंडी भी होती है, prevailing winds blowing from north east to southwest direction, जिस परकार से trade wind की जो direction होती है, इसी परकार इनकी जो direction होती है, north east to southwest, उत्री गुलार्द के अंदर, दक् इसने को लाज़त की बात करें, तो they are blowing from the south east to the northwest in the southern hemisphere, अब इनका origin कैसे होता है, मैंने बताया आपको चोंकि यह यहां पर temperature कम रिजी होता, तो high pressure create हो जाता है, जिसके वज़े से यह सब polar low pressure belt की तरफ blow करती है, तो they blow from the polar high pressure area, और सब polar low pressure belt, polar high से चलती है, और polar low की तरफ यह ब इसके साथ साथ में, since the origin from the poles, they are extremely cold, क्योंकि वो polar area से इनका origin होता है, polar area से इसलिए वो ज्यादा ठंडी होती है, ठंडी होने के कान फिल्म जो comparatively warm area की तरफ यह move करती है, और यह ज्यादा rainfall नहीं करती है, क्योंकि ठंडी होती है, ठंडी होने से condensation की process में effect होता है, और इसकी वाज़े से वहाँ पर वो rainfall ज्यादा नहीं करती है, their capacity to absorb moisture is very little due to the low temperature, और निकी जो capacity होती है, वो भी काफी कम होती है, ज्योंकि temperature इनका low होता है, इसलिए वो ज्यादा moisture को grand नहीं कर पाती है, और इसकी वाज़े से यह rainfall भी नहीं करती है, तो यह तो थे हमारी three kinds of wind, permanent wind के बा इस्टरलीज जो विन्डा पॉलर विंड्स है, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे हमारी seasonal wind जिसमें monsoon है, और जो हमारी land breeze और sea breeze है, thank you